आम और इमली की खट्टी मीठी चटनी तो कई बार खाए होंगे, लेकिन आज हम बनाएँगे अंगूर की बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, बहुत ज़्यादा चटपटी चटनी। तो इसके लिए लेंगे एक कटोरी अंगूर। यहाँ पर आप खट्टा, मीठा, छोटा, बड़ा कोई भी अंगूर ले लीजिए। अंगूर को अच्छी तरह से धुल लीजिए और इसको डाल दीजिए मिक्सी जार में। इसी के साथ में डालेंगे एक इंच अदरक का टुकड़ा और एक हरी मिर्च। तीखा आपको जितना पसंद है उसी के हिसाब से हरी मिर्च ले लीजिए। और एक चौथाई छोटा चम्मच सादा नमक, एक चौथाई छोटा चम्मच काला नमक, आधा छोटा चम्मच साबुत जीरा। आप चाहें तो यहाँ पर भुना जीरा भी ले सकते हैं। इसी के साथ में थोड़ी सी धनिया पत्ती को अच्छे से धुलकर छोटे टुकड़ों में तोड़कर इसमें डाल देंगे। आधे नींबू का रस निचोड़ देंगे। एक से दो चम्मच पानी डाल देंगे जिससे आसानी से ये पिस जाए। तो बस अब मिक्सी जार का ढक्कन बंद करेंगे और इसको पीस लेंगे। बहुत ज़्यादा फाइन नहीं पीसेंगे, हल्का सा कोर्स रखेंगे। तो लीजिए, हमारी बहुत ही ज़्यादा तीखी, चटपटी, खट्टी मीठी angoor ki chutney बनकर तैयार है। वीडियो पसंद आया हो तो like और share ज़रूर कीजिएगा। जय हिंद।